औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, सलामुन अलैकुम। आज की इस स्टोरी का टॉपिक है Guftaar e Dilnashi। इमाम के, Imam Sayyid Sajjad a.s. के रिश्तेदारों में से एक शख्स एक दिन आपके पास आया और आपको बुरा भला कहा। आपने कोई तवज्जो ना की और वो अपने दिल की भड़ास निकाल कर चला गया। तो इमाम ने अपने असहाब से फरमाया, तुम लोगों ने सुना उसने मेरे बारे में क्या कहा? मैं चाहता हूँ अब तुम लोग मेरे साथ आओ और देखो मैं उसे किस तरह जवाब देता हूँ। वो लोग इमाम के हमराह हो गए। Imam Sajjad a.s. ने ये आयत पढ़ी, वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ी वल आफ़ीन अनिन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। और गुस्से को पी जाने वाले और लोगों को मुआफ़ करने वाले हैं और अल्लाह तो एहसान करने वालों को दोस्त रखता है। असहाब समझ गए कि आप इसकी तंबीह नहीं करेंगे। जब आप उसके घर पर पहुँचे तो इमाम ने उसे आवाज़ दी। वो अपने घर से तैश के आलम में बाहर निकला, जैसे कि वो इमाम से लड़ने का इरादा रखता हो। हज़रत ने फरमाया, हज़रत ने मुस्कुरा के बहुत ही प्यार से, बहुत ही मोहब्बत से हज़रत ने फरमाया, ऐ मेरे भाई, जो तुमने, जो बातें तुमने मेरे बारे में कहा है, अगर मैं उसका सज़ावार हूँ, अगर वो मेरे अंदर पाई जाती हैं तो खुदा मुझे मुआफ़ कर दे, और अगर मैं उसके काबिल नहीं था तो खुदा तुम्हें मुआफ़ कर दे। इमाम को, इमाम के रिश्तेदारों में से किसी ने आके बुरा भला कहा, यानी इतना बुरा भला कहा कि और कहते कहते आपके मुंह पे वो थक गया, फिर उठ के चला गया। फिर इमाम अपने असहाब के साथ कहे कि आओ चलो हम तुम्हें और बताते हैं कि हम उसे क्या जवाब देते हैं। फिर इमाम आए उसके घर पे और इमाम ने उस शख्स से ये कहा कि मेरे भाई, जो बात तुमने, जो इल्ज़ामात, जो तोहमतें, जो बोहतान तुमने मेरे ऊपर, मेरे ज़ात पर लगाया है, अगर मैं उसका सज़ावार हूँ, अगर वो मेरे अंदर पाई जाती हैं तो अल्लाह तबारक व तआला मुझे मुआफ़ कर दे, और अगर वो बातें मेरे अंदर नहीं पाई जाती हैं, वो बुराइयाँ, वो, वो, वो ख़राबियाँ नहीं पाई जाती हैं जिसका तुमने ज़िक्र किया है, जिसका तुमने मेरे शख्सियत के साथ ज़िक्र किया है, अगर वो मेरी बुराइयाँ मेरे अंदर नहीं पाई जाती हैं तो गोया तुमने बोहतान लगाया है, यानी तुमने मेरे ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं। अगर ऐसा है तो अल्लाह तुम्हें माफ़ कर दे। इमाम ने ये जुमला इतना पोलाइटली और इतने खूबसूरत अंदाज में कहा कि ऑल ऑफ ए सडन उसका जो हार्ट था, उसका, उनका, इमाम का वो जो जो इमाम को बुरा भला कहने वाला शख्स था, उसका दिल चेंज हो गया। उसने क्या कहा? उस शख्स ने इमाम की पेशानी का बोसा लिया और अर्ज़ किया, मैंने जो भी कहा आप उसके काबिल नहीं थे, बल्कि मैं खुद ऐसे कलमात के काबिल हूँ। ये Imam Sajjad a.s. का akhlaque है कि जो इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने एक जुमले के ज़रिए से उसके अंदर एक तब्दीली ला दिया। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अहले बैत अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलने की तौफ़ीक इनायत।